चौरानवे परसेंट टूटकर सत्रह रुपए पर आ गया यह शेयर। अब कोर्ट पहुंचा कर्ज का मामला, भारी घाटे में कंपनी पावर शेयर। अनिल अंबानी की Reliance asset asset reconstruction company में एक याचिका दायर की है। इस याचिका में रिलायंस आर्क ने विदर्भ इंडस्ट्रीज पावर की कर्ज बिक्री के लिए स्विस चैलेंज नीलामी प्रक्रिया पर चिंता जताई है। बता दें कि रिलायंस आर्क के अलावा वर्डे पार्टनर्स समर्थित आदित्य बिरला आर्क और एवेन्यू कैपिटल समर्थित एसेट रिकॉन्स्ट्रक्शन आरसेल ने भी विदर्भ इंडस्ट्रीज पावर के कर्ज को खरीदने में दिलचस्पी दिखाई है। विदर्भ इंडस्ट्रीज में अनिल अंबानी की कंपनी रिलायंस पावर की बड़ी हिस्सेदारी है। कंपनी के शेयरों का हाल। कंपनी के शेयर आज गुरुवार को करीबन तीन परसेंट टूटकर सत्रह दशमलव सात पाँच रुपये पर आ गए। पिछले पाँच साल में यह शेयर सैंतालीस दशमलव शून्य एक परसेंट टूटा है। वहीं अपने ऑल टाइम हाई प्राइस दो सौ पचहत्तर रुपये से चौरानवे परसेंट लुढ़क चुका है। इसका बावन वीक हाई प्राइस चौबीस दशमलव नौ पाँच रुपये और बावन वीक का लो प्राइस चौबीस दशमलव नौ पाँच रुपये है। कंपनी का मार्केट कैप छह हजार छह सौ छब्बीस दशमलव दो छह करोड़ रुपए है। जून तिमाही के नतीजे। रिलायंस पावर ने बुधवार को कहा कि कम आय और अधिक खर्च के कारण जून तिमाही में उसका शुद्ध घाटा बढ़कर दो सौ छियानवे दशमलव तीन एक करोड़ रुपए हो गया। कंपनी ने शेयर बाजार को दी सूचना में कहा कि एक साल पहले इसी तिमाही के दौरान उसे एक सौ साठ दशमलव सात नौ करोड़ रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था। अनिल अंबानी की अगुवाई वाली कंपनी की कुल आय चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में घटकर एक हजार नौ सौ अट्ठावन दशमलव सात दो करोड़ रुपए रही, जो एक साल पहले इसी तिमाही में दो हजार एक सौ चवालीस दशमलव नौ सात करोड़ रुपए थी। अप्रैल से जून अवधि में इसका खर्च बढ़कर दो हजार एक सौ बयासी दशमलव छह नौ करोड़ रुपए हो गया, जो एक साल पहले इसी अवधि में दो हजार एक सौ पैंतालीस दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए था।